इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं स्टीरियो केमिस्ट्री ऑफ SN1 and SN2 रियक्सिन देखिए एक होती है हमारी नुकलियोफिलिक सट्रीटिशन रियक्शन यूनि मॉलिकुलर और एक होती है बाइ मॉलिकुलर अब यहां क्यों लगता है हमें ऐसा वो भी बता रहे है उसका रीजन क्या है वो भी बता रहे है यहां से संदी सलीगा देखिये सबसे पहले बात परते हैं background तो SN1 ऑनक्रीले श्ते हम मालूम है इसको हम क्या बोलते हैं, RDS भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, RDS, अब RDS मतलब rate determining step है, सबसे पहले ये वाला bond break हो करके, आपका बनता है एक कार्बोकेटायन, जब ये कार्बोकेटायन फर्म हो जाता है, और BR as a living group अलग हो जाता है, तो उस condition के बाद सुनियेगा क्या होता है, उस condition के बाद आपको step second में कार्बोकेटायन फर नुक्लियोफाइल अटेक करो, ये हमने बना दिया अपना कार्बोकेटायन, clear, और इस पर आप कौन अटेक करेगा, आपका नुक्लियोफाइल अटेक करेगा, अब इस नुक्लियोफाइल के पास दो possibility एक तो direct आ जाए, एक आपको दो product, जब ये direct लगेगा सीधे सामने से ही, तो product आपका कुछ इस तरह का होगा, और जब ये back side से detect करेगा, तो आपका product जो होगा, वो कुछ इस तरह का होगा, अब आप notice कर रहे होंगे, अगर मैं इसकी comparison, इस से करूँ इन दोनों की, reactant से, तो देखो, reactant का orientation अगर BR के respect में देखो, तो OH सेम है, इसको तो बोलते हैं आप retention, यानि ये वाला जो product है, ये आपका दिखा रहा है, main reactant से retention, लेकिन अगर आप इसको देखेंगे, तो main reactant से ये क्या दिखा रहा है, inversion, क्या दिखा रहा है, inversion, अब ये कैसे देखते हैं, देखो ध्यान से, जिधर side म मालोब ऐसे खड़ा हूँ, और left side में BR है, अगर इधर nucleophile भी left side में है, तो ये है आपका retention, यानि श्रिप BR हट गया, OH आ गया, लेकिन reactant और product के orientation सेम रहे, अगर वो पहले से clockwise है, तो clockwise रहे, और anti-clockwise है, तो anti-clockwise, लेकिन यहां पर क्या होगा, change, अगर reactant clockwise था, तो product क्या होगा इसमें क्या हुआ, धियान से, दोनों हुए, retention भी हुआ, inversion भी हुआ, कितने percent हुए दोनों, 50-50% हुए, तो ये जो हुआ, ये दोनों मिला करके, बोला गया क्या, race-mization, समझ में आ गई बात, अब ये जो word बोला गया, race-mization, ये किसके लिए, इन दोनों के 50-50% amount के लिए बो SN2 reaction में क्या है, जो हमारा alkyl halide है, वो कैसा होना चाहिए, primary होना चाहिए, तो बहुत fast reaction होती है, ऐसा इसलिए है, तो क्योंकि nucleophile पर कैसा charge है, negative charge है, इस पर भी क्या है, इसका nature भी, electronegative है, और इनकी tendency भी कैसी है, negatively charge cloud की है, तो जैसी है आप इसको OH को इधर attack करवाएंगे, इधर से तो यह ripple करेगा, अगर इनके number जाद हुए, तो यह भी ripple करेंगे, तो इसलिए इसमें क्या है, आपका reaction rate क्या हो जाएगा, slow हो जाएगा तर सरी, तो आप इसको किदर से कराते हैं attack, back side से, back side से attack कराने क्या मतलब यह हुआ, कि आपका OH ने carbon के साथ bond बनाना true कर दिया और जो BR था, उसका bond क्या होना, शुरू हो चुका है, break होना true हो चुका है, और यहाँ पर आपके H और CS 3 है, यह एक state बनी है, जिसको बोलते हैं, transition state है, unstable है, highly unstable है, current किसमें बदल जाएगी, product में बदल जाएगी, अब product जब आपको मिलेगा, तो product का orientation जब आप चेक करेंगे, तो product के orientation में आप पाएंगे, कि जो आपका, क्या था, reactant था, उसके just क्या है, opposite है, मतलब अगर यह clockwise रहा है, तो यह कैसा हो गया, anti-clockwise, अगर product anti-clockwise है, तो यह कैसा हो जाएगा, clockwise, इसको बोलते हैं, inversion of configuration, क्या बोलते हैं आप इसको, inversion of configuration, अब जब आप inversion of configuration को करेंगे, तो इस condition में आपके पास बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा, कि SN1 reaction दोनों से proceed होती है, यानि overall racemization से, और यह सुर्फ inversion of configuration से, इसमें दोनों चांसे नहीं है, बहुत छोट सा mechanism है, बड़ा ही प्यारा है, इसके परवा आप mechanism भी सीख सकते हैं, और साथ साथ में stereo chemistry भी सीख पाए छोटogen से, एक भी साथ में आप अटोनों से, लिक ही भी भी सीख प्यारा है, इसमें झा कि Specialty कभ फिस एमान में आप्रवा है, और यह सकते हैं, एक रहला है, यहत दोन्यारा है, और साथ खोगा हैं